Hello friends, welcome back to our YouTube channel. ये है हमारा Hero Pleasure. इसका speedometer चल रहा है, ये नीडल चल रही है, लेकिन ये जो odometer है वो सेवेंटी थाउजेंड पे अटक गया है ऑलमोस्ट पिछले तीन चार महीने से। लेकिन कुछ ना कुछ काम आ जाता है, इसलिए मुझे ये काम करने का मैं भूल जाता हूँ। तो आज हम ये करेंगे, इसके मीटर को खोलेंगे और देखेंगे क्या प्रॉब्लम है और क्यों ये अटक गया है। इसका speedometer चल रहा है, तो इसलिए हम speedometer का जो केबल होता है वो खोलेंगे नहीं या चेक नहीं करेंगे, क्योंकि वो ओके है। इसके लिए हमें सबसे पहले मिरर निकालने पड़ेंगे और ये जो फिलिप्स हेड स्क्रू है, एक दो तीन चार, उससे फेयरिंग निकालेंगे और उसके बाद अंदर का निकालेंगे। फेयरिंग हमने खोल दिया है और अभी हम ये वाले फिलिप्स हेड स्क्रू खोल के speedometer को बाहर निकालेंगे। एक ये है, दूसरा यहाँ पे है और तीसरा यहाँ पे है। और जब भी आप कोई भी स्कूटर का काम करो तो इस टाइप का मैग्नेटिक स्क्रू ड्राइवर ही लेना। देखिए, क्योंकि स्कूटर की बॉडी बहुत कॉम्प्लिकेटेड होती है और ऐसी जगह पे काम करने से अगर स्क्रू गिर जाए तो उसको निकालने में बहुत ज़्यादा मेहनत होती है और बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाती है। तो जब भी आप स्कूटर का काम करो तो मैग्नेटिक स्क्रू ड्राइवर ही लेना। अभी हम speedometer को खोलेंगे और ये हमारा वोल्ट मीटर भी ख़राब हो गया है, इसको repair करने की ट्राई करेंगे या फिर निकाल देंगे। ये हमने speedometer निकाल दिया है, हमने डिस्कनेक्ट कर दिया है। सबसे पहले ये वाला निकालना है speedometer का केबल, ये कपलर और ये कपलर हमने डिस्कनेक्ट किया है। और ये वायर हमने जो वोल्ट मीटर लगाया है उसके है। और अभी हम इसको ओपन करेंगे और देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है। और speedometer को निकालने के लिए ये स्क्रू खोलने पड़ेंगे।
और शायद ये तीन स्क्रू भी खोलने पड़ेंगे। प्रॉब्लम हमने सॉल्व कर लिया है, माइनर प्रॉब्लम है तो फ्री में सॉल्व हो गया। अगर प्रॉब्लम मेजर होता तो ये पूरा हमें बदलना पड़े पड़ता। ये जो है ये वाला प्लास्टिक का साप वो यहाँ से चिपक गया था और रोटेट नहीं कर रहा था। अब देखिए अभी ये फ्रीली रोटेट कर रहा है। देखिए ये घुमाने से ये चल रहा है। इसमें हमने हमारा होममेड चेन स्प्रे है जो ये पल्सर 180 में लगाया था, वो डाल दिया है, तो अभी प्रॉपरली चल रहा है। देखिए ये घूम रहा है। और यहाँ पे जो मल्टी जो वोल्ट मीटर था, जो निकालते निकालते ये कलर भी निकल गया, तो अभी हम यहाँ पे कोई स्टिकर ढूंढेंगे और स्टिकर को लगाएंगे और मीटर को पैक करेंगे। हमने ये स्टिकर लगा दिया है और ये बहुत साल पहले मैंने ख़रीदे थे, सात आठ साल पहले। पुराना कलेक्शन अभी काम आ गया। तो आज का वीडियो बिल्कुल फ्री में हो गया और अपना speedometer भी रेडी हो गया है। अब हम इसको असेंबल करेंगे और फिक्स करेंगे। और ये जो आपको वाइट वाइट दिख रहा है वो असेंबल होने के बाद नहीं दिखेगा। तो अगर आपके एनालॉग speedometer में भी ये वाला प्रॉब्लम है तो आप कर सकते हो। और ये वाला पोर्शन सभी का सेम होता है एनालॉग में, चाहे वो प्लेजर हो, पल्सर हो पुरानी वाली, या फिर कोई भी हो, एक्टिवा हो, कोई भी हो। अब हम इसको असेंबल करेंगे और फाइनल टेस्ट करेंगे। फाइनली हमने सब कुछ पैक कर दिया है, सारे स्क्रू लगा दिए हैं, मिरर लगा दिए हैं। और अभी हम टेस्ट राइड करके देखेंगे कि ये कैसा चल रहा है। और देखिए ये स्टिकर दूर से पता ही नहीं चलता कि जो कलर उखड़ गया था उसके ऊपर हमने स्टिकर लगाया है। और दूसरी एक छोटी सी टिप कि ऐसे कोई भी स्क्रू हो जो थोड़े बहुत रस्टेड हो या फिर उसको खोलने में आपको तकलीफ़ हुई हो, तो उसको लगाते वक्त थोड़ा बहुत ऑयल वाला करके लगाना, तो नेक्स्ट टाइम खोलने में आसानी रहेगी और उसका रस्ट भी ज़्यादा नहीं होगा। और आज आपने देखा कि एनालॉग speedometer को रिपेयर कैसे करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए thank you. जय हिंद।
Sometimes when you're here, I can.